हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग का जो लेक्चर है हम लोग क्या लेके आए हैं तो मैं बता दूं, मैं cbse board का जो मेरा 2024 का chemistry का एग्ज़ाम हुआ है, तो आज हम लोग इसका सोल्यूशन डिस्कस करने वाले हैं। तो वो डिस्कशन में मोस्टली हम लोग क्या करेंगे, जो थ्योरी वाले क्वेश्चंस हैं उनको थोड़ा अवॉइड कर देंगे, क्योंकि थ्योरेटिकल क्वेश्चन आपको लिखना होता है वहाँ। और जो मोस्टली जितने समझने वाले क्वेश्चन हैं जिसमें आपको डाउट हो सकता है कि भाई ये क्वेश्चन मैंने करा तो था मगर मेरा सही है या गलत है, कैसे सॉल्व करके पता लगेगा, तो उनका डिस्कशन हम लोग इस पूरे लेक्चर में आज करने वाले हैं। ठीक, पहले उठाते हैं हम लोग अपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, उसके बाद धीमे धीमे जो शॉर्ट्स वाले उनको लेंगे, फिर लॉन्ग में देखेंगे क्या करना है। ठीक, तो हम लोग चालू करते हैं अपना आज का लेक्चर। और मेरा पहला जो क्वेश्चन पूछा गया था, लिखा है द मोलर आयनिक कंडक्टेंस। भाई मेरे पास दे रखा है molar ionic conductance of M G double plus ion and sulphate double minus ion. मतलब मेरे पास एम जी डबल प्लस और सल्फेट डबल माइनस के मोलर आयनिक कंडक्टेंस की वैल्यू दे रखी है, और जो एम जी डबल प्लस की वो मेरे पास ये वैल्यू देखिए, आप देखिए क्या लिखा है, 106 सीमान सेंटीमीटर स्क्वायर मोल इनवर्स, और मेरे पास जो सल्फेट का है मेरे पास ये दे रखा है। ठीक, अब कह रहा है the value of, the value of limiting, the value of limiting, limiting में जरा ध्यान दीजिएगा, the value of limiting molar conductivity. तो मैं अगर बता दूं, अगर ऑफ एम जी एस फोर, ठीक, मैग्नीशियम सल्फेट के लिए मेरे को निकालना है the value of limiting molar conductivity. तो हो सकता है मेरे कुछ प्यारे बच्चों को लिमिटिंग वैल्यू ऑफ नहीं पता हो कंडक्टिविटी का मतलब क्या है। तो लिमिटिंग का मतलब ऐसी कंडक्टिविटी जिसके आगे अगर आप डाइल्यूशन बढ़ाएंगे भी तो भी कंडक्टिविटी की वैल्यू क्या होगी, नहीं बढ़ेगी। ठीक है, मतलब ऐसा जैसे मान लो मैंने मैग्नीशियम सल्फेट लिया, उसमें मैंने पानी डाला, तो कहीं ना कहीं मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू पहले बढ़ेगी। ठीक है, आपने सीखा होगा जैसे जैसे हम लोग डाइल्यूशन बढ़ाते हैं वैसे वैसे मोलर और इक्विवेलेंट कंडक्टेंस की वैल्यू क्या होती है, बढ़ जाती है। स्पेसिफिक कहीं ना कहीं क्या होता है, कम हो जाता है। तो एक ऐसा डाइल्यूशन आएगा, एक ऐसा डाइल्यूशन आएगा जिसके बाद अगर आप पानी मिलाएंगे भी तो भी कंडक्टेंस बढ़ना क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो जहाँ पर कोई चीज़ लिमिट हो गई, बाउंड हो गई, ठीक, आप भी अपना कहीं ना कहीं क्रेडिट कार्ड वगैरह में लिमिट लगा के रखते होंगे, बेटे में इतना खर्चा होगा, इतना ज़्यादा नहीं निकल सकता। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पर भी लिमिटिंग का मतलब जो मैक्सिमम वैल्यू है, और मैं बता दूं लिमिटिंग के लिए जो फॉर्मूला दिया है वो कोरलाउस ने दे रखा है। उनके हिसाब से अगर मेरे पास कोई इलेक्ट्रोलाइट ए बी है और मेरे को निकालना है लेमडा इन्फिनिटी भी लिख देते हैं ऑफ ए बी, या तो आप लेमडा इन्फिनिटी बोल दीजिए। लेमडा इन्फिनिटी का मतलब है मैक्सिमम वैल्यू पे पहुंच गया है, तो ये मेरे पास होता है lambda infinity of A plus ion plus lambda infinity of B minus ion. इस क्वेश्चन में थोड़ा सा उसको ये लिखना चाहिए था कि जो मोलर आयनिक कंडक्टेंस है ये दोनों इनफाइनाइट के हैं, ठीक है ना। फिलहाल कोई दिक्कत नहीं, और कोई और समझ में नहीं आ रहा तो यहाँ पर सीधी सी बात है, एम जी डबल प्लस का मैं इसको मान लूंगा इनफाइनाइट का है ये वाला, और ये वाला जो मेरे पास सल्फेट का, ये मेरे पास एम जी का है, ये मेरे पास सल्फेट का है। तो अगर आप दोनों को देखें तो फॉर्मूला क्या बनेगा, lambda infinity of M G S O four. देखो भाई सीधी सी बात है, बाइनरी कंपाउंड बाइनरी है, तो लेमडा इन्फिनिटी ऑफ क्या हो जाएगा, एम जी डबल प्लस हो जाएगा, प्लस लेमडा इन्फिनिटी ऑफ हो जाएगा सल्फेट माइनस, और अलग से तो कोई पार्ट एक्स्ट्रा आने नहीं है, ठीक है। तो कुल मिला के जो एम जी डबल प्लस का लेमडा इन्फिनिटी, यहाँ इनको लिखना चाहिए था कि ये जो वैल्यूज़ हैं वो भी लिमिटिंग वाली हैं, ठीक है ना। तो इनको सीधा सा ऐड करना है, तो एम जी डबल प्लस की वैल्यू मेरे पास है वन जीरो सिक्स और प्लस वो मेरे पास है वन सिक्स जीरो, ठीक है। इनको जब आप जोड़ेंगे तो ये हो गया सिक्स, ये भी सिक्स और ये हो गया टू, और आंसर आ जाएगा सीमान सेंटीमीटर स्क्वायर और मोल का मेरे पास इनवर्स। मैंने आंसर में यूनिट नहीं लिखे हैं, ठीक है, आप समझ सकते हैं भाई व्हाइट बोर्ड है, यूनिट जितना कम लिखूंगा उतना ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ये मेरे पास टू सिक्स सिक्स आंसर आएगा, जो कि मेरे पास पहला ही ऑप्शन दिख रहा है टू सिक्स सिक्स, ठीक है। बनाते जाइए जिसको बात समझे। ये मेरे पास कोलराउश का लॉ होता है। कोलराउश लॉ के अकॉर्डिंग अगर मेरे पास किसी भी इलेक्ट्रोलाइट की कंडक्टिविटी निकालनी हो, लिमिटिंग वैल्यू निकालनी हो, तो उसमें जो भी आयंस हमारे पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनकी अलग अलग वैल्यूज़ को आप क्या करें, जोड़ दें। बनाते जाइए फटाफट वीडियो पॉज करके। अब देखिए मेरे पास सेकंड क्वेश्चन है cbse board का ऑब्जेक्टिव वाला। ये तो बहुत सा आसान सा क्वेश्चन है, अगर आपने थ्री डी एवल या डी ब्लॉक जरा सा भी पढ़ा होगा तो भी आपने कर लिया होगा, ठीक। उसने पूछा है कि मेरे पास कुछ थ्री डी सीरीज के एलिमेंट दे रखे हैं, मेरे पास क्या है, कुछ थ्री डी सीरीज के एलिमेंट दे रखे हैं, बताना है इसमें से कौन सा ऐसा है जो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर शो करता है, ठीक है। तो अगर आपने ऑक्सीडेशन की थोड़ी सी सीरीज देखी होती तो उससे आपका बहुत आराम से ही हो जाता, ठीक है। क्या था, स्कैंडियम आपको सिखाया गया था बैच में कि स्कैंडियम मेरे पास क्या करता है, स्कैंडियम प्लस टू मोस्टली करता है, प्लस थ्री कर लेता है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ एम एन की, तो भाई अगर आपने टेबल दे रखी, देख रखी है ऑक्सीडेशन स्टेट, तो ये बेटा प्लस टू से लेकर के मैक्सिमम कहाँ तक शो करता है, प्लस सेवन। देखो मैं एग्जांपल बता देता हूँ, जो मेरे पास पोटेशियम परमैंगनेट आप सब जानते होंगे, इसमें अगर आप एम एन पे चार्ज निकालें तो बड़ा कितना निकलेगा, प्लस सेवन। मतलब एम एन एक ऐसा एलिमेंट है थ्री डी का जो प्लस टू से लेकर कहाँ तक शो करता है, प्लस सेवन तक। बाकी क्रोमियम जो है मेरे पास, क्रोमियम भी plus one, plus two, plus three इन्हीं के दायरे में घूमा करता है मोस्टली कंपाउंड्स में। और जो टाइटेनियम है वो भी मेरे पास मोस्टली प्लस टू या प्लस थ्री वाले फॉर्म में ही एग्जिस्ट करता है, मोस्टली प्लस फोर भी थोड़ा देखा गया है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उसने पूछा है मैक्सिमम किसका होता है, तो सीधा सा आंसर दिख रहा है आपका जो मैक्सिमम है वो मेरे पास किसका होगा, मैग्नीज का। बनाते हैं ये फटाफट इसको लेते। अब देखिए कितना आसान सा क्वेश्चन पूछा है, कह रहा है इनमें से कौन सा एल्किल हैलाइड है जो एस वन सबसे तेज देता है, ठीक है भाई। तो मैं बता दूँ एस एन वन के लिए मेरे पास जो एल्किल हैलाइड हो उसकी डिग्री जितनी ज़्यादा हायर होगी, एस एन वन की मैकेनिज्म आपने सीखी होगी कि उसमें पहले बनता है मोर स्टेबल कार्बोकैटायन। पहले स्टेप में क्या बनता है बेटा, मोर स्टेबल कार्बोकैटायन। तो भैया मोर स्टेबल कार्बोकैटायन कब बनेगा, जब डिग्री हायर होगी। तो जरा पहले ऑप्शन को जरा ध्यान से देखिए, हाँ डिग्री हायर किसकी, जिस कार्बन पर आपको हेलोजन लगा होगा उसकी डिग्री मैक्सिमम होनी चाहिए, ठीक है ना। ये नहीं कि किसी और कार्बन की डिग्री आप देख लें, जिस कार्बन पर हेलोजन लगा हो मतलब लीविंग ग्रुप लगा हो उसकी डिग्री मैक्सिमम हो। तो देखो यहाँ पर ये सी है, सी पे मेरे पास बी आर है, इस पे तीन तीन मेथिल लगे, तो पहला मेथिल हो गया, दूसरा मेथिल हो गया और मेरे पास तीसरा मेथिल। लो भैया मेरे पास जो पहला मॉलिक्यूल है इसमें ही ये जो ब्रोमीन है एक ऐसे कार्बन पे है जो किस डिग्री का है, थर्ड डिग्री का। उसके बाद अगर आप ये देखेंगे तो देखो इस वाले कार्बन पे आपका ब्रोमीन है मगर अगल बगल दो मेथिल गए, मतलब ये कार्बन मेरे पास टू डिग्री का है। ये बात करें तो ये तो मेरे पास साफ साफ दिख रहा है वन डिग्री। कुछ बच्चे इसमें को कंफ्यूज हो गए हों क्योंकि देखो ये है क्या, सी पे यहाँ सी एस थ्री है, फिर यहाँ मेरे पास सी एस थ्री है, फिर यहाँ सी एस थ्री, उसके बाद सी एच टू है, फिर मेरे पास बी आर है। तो जिस कार्बन पे हेलोजन लगा है इस कार्बन पे तो बेटा एक ही कार्बन, तो ये मेरे पास किस डिग्री का है, वन डिग्री का। तो जो थर्ड डिग्री का है मेरे पास फर्स्ट ऑप्शन है, बना लीजिए फटाफट इसको लीजिए। अब देखिए मैंने तीन क्वेश्चन एक साथ लिख दिए जो कि वो सिंपल सिंपल से हैं। मेरे पास जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, देखो उसमें क्या पूछा गया था कि भाई विटामिन सी का दूसरा नाम क्या है, विटामिन सी का नाम क्या, मतलब एक तो विटामिन सी हो गया, ठीक है, ऊपर तो उसका जो केमिकल नेम है वो क्या है, ठीक है। तो भाई पहला तो ऑप्शन क्या लिखा है, ये भाई सैक्रिक एसिड लिखा है। कहीं सैक्रिक एसिड तुम्हारे पास विटामिन सी होता है क्या? सैक्रिक एसिड बेटा किससे बनता है, मेरे पास जो मेरे पास सैक्रिक एसिड है वो एक अलग मॉलिक्यूल है, विटामिन सी अलग होता है। ग्लूकोनिक एसिड बेटा क्या होता है, वो तो ग्लूकोज के ऑक्सीडेशन से बनता है मेरे पास, ठीक है। और जो मेरे पास सैक्रिक एसिड अलग है। अब बेंजोइक एसिड ये तो विटामिन सी होता नहीं है, तो जो एस्कॉर्बिक एसिड है ये बेटा विटामिन सी का दूसरा नाम है। तो अगर आपको लिखना है chemical name of vitamin C तो एस्कॉर्बिक एसिड ये मेरे पास सही आंसर है, ठीक है। फिर लिखा है Rosenmund reduction is catalysed by. अब रोजनमुंड रिडक्शन क्या है भाई, ये तो आपको बताया गया था कि अगर R C double bond O C L है मेरे पास कहीं पर भी आपको दिया गया है एसिड क्लोराइड दे रखा है, तो हम लोग क्या करते हैं उसमें पैलेडियम डालते हैं और बेरियम सल्फेट, थोड़ा सा बॉयल जाइलिन भी लेते हैं, एक सॉल्वेंट होता है बॉयल जाइलिन, ठीक है। तो ये बेटा रिडक्शन हाइड्रोजन गैस भी पास करते हैं, सी एल के बदले एच लग जाता है, मतलब एल्डिहाइड पे रिएक्शन को रोकता है, ठीक है, मतलब ये फर्दर रिडक्शन को रोकता है। पैलेडियम जो है वो यहाँ से यहाँ तक के लिए एक प्रकार का पॉजिटिव कैटलिस्ट है, और जो बेरियम सल्फेट है वो एल्डिहाइड को फर्दर रिड्यूस होने से रोकता है। तो जो मेरे पास रोजनमुंड का जो कैटलिस्ट है वो मेरे पास क्या है, पैलेडियम प्लस बेरियम सल्फेट। अब देखो ये एक छोटा सा क्वेश्चन मैंने ऑप्शन ही नहीं लिखे इसके, ठीक है। क्या लिखा है, फॉर्मेल्डिहाइड है, प्लस मेरे पास क्या है, फॉर्मेल्डिहाइड, साफ साफ वो दिखा रहा है टू मोल्स ऑफ फॉर्मेल्डिहाइड, और ले रखा है कंसंट्रेट NaOH, heat करा है, दो कंपाउंड बनने। तो भाई ये तो मेरे पास कैनिजारो रिएक्शन है, ठीक है। कौन सी रिएक्शन है बेटा, कैनिजारो, जिसको आपको बताया गया था कि जिनके पास अल्फा एच नहीं होते, किनके पास ऐसे एल्डिहाइड कीटोन जिनके पास अल्फा एच नहीं होते वो क्या देते हैं, कैनिजारो, ठीक है। तो ये कैनिजारो देगा। तो बताया गया था इसमें एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन होगा, तो जब ऑक्सीडाइज करूंगा तो बनेगा formic acid H C O O H, और जब रिड्यूस करूंगा तो ये बनेगा मिथाइल अल्कोहल, ठीक है। मगर चूंकि इन प्रेजेंस ऑफ बेस होता है तो एसिड जो बनेगा वो बना लेगा सॉल्ट बना लेगा, मतलब एसिड क्या बना लेगा, सॉल्ट। तो ये फाइनली बन जाएगा एच सी ओ ओ के हो जाएगा, प्लस आपका जो ये है ये तो मेथेनॉल ही रहेगा, ठीक है। तो ये तो मेरे पास हो गया पोटेशियम फॉर्मेट, ये मेरे पास क्या है, पोटेशियम फॉर्मेट है, और ये मेरे पास मेथेनॉल है। तो जिस ऑप्शन में, जिस ऑप्शन में ए प्लस बी में मेथेनॉल प्लस पोटेशियम फॉर्मेट लिखा होगा, अगर इसके बदले यहाँ पर वो कंसंट्रेटेड NaOH कर देता कोई फर्क नहीं पड़ता, वहाँ पर केवल सोडियम सॉल्ट बन जाता, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये पोटेशियम फॉर्मेट बनेगा प्लस यहाँ पर मेथेनॉल बनेगा। बनाते हैं ये फटाफट जल्दी से। अब देखो दो क्वेश्चन मैंने ये लिखे हैं। देखो भाई ये क्वेश्चन नंबर मेरे पास सेवन क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है in effective collision the colliding molecules must have. कुल मिला के अगर मेरे पास कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है और उसमें मॉलिक्यूल इफेक्टिवली कोलाइड हो रहे हैं, मतलब रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है। अगर मेरे पास रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है तो उसके लिए मॉलिक्यूल के पास क्या-क्या होना चाहिए। तो मैं बता दूं, जब भी कोई रिएक्शन प्रोसीड होती है तो मॉलिक्यूल के पास हम लोग कुछ वर्ड बोलते हैं। एक तो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन होनी चाहिए, दूसरा या आप बोलते हैं उसके पास थ्रेशोल्ड एनर्जी होनी चाहिए, और जो मॉलिक्यूल कोलाइड, कोलाइड हो रहे हैं उनके पास प्रॉपर ओरिएंटेशन होना चाहिए। अब देखो मैं एक छोटा सा ग्राफ यहाँ ड्रा करता हूँ, ऐसे मेरे पास एक ग्राफ बनता है, यहाँ पर होता है बेटा पोटेंशियल एनर्जी। इस तरह से अगर मैं ग्राफ बना लेता हूँ तो इस यहाँ पर ये जो होता है रिएक्टेंट की एनर्जी होता है, मतलब ये जो एनर्जी ये रिएक्टेंट की एनर्जी है, ये जो एनर्जी है मेरे पास किसकी है, प्रोडक्ट की है। और रिएक्टेंट से लेकर के जितना ये बेटा ऊपर उठा होता है इसको बोलते हैं एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन, ठीक है। अगर किसी मॉलिक्यूल के पास अपनी एनर्जी से इतनी एनर्जी एक्स्ट्रा आ जाए, मतलब एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन आ जाए, तो वो कन्वर्ट हो जाता है रिएक्टेंट से प्रोडक्ट में। मगर भाई हम इस एनर्जी को बोलते हैं थ्रेशोल्ड एनर्जी, मतलब जो बॉटम से लेकर के, बॉटम से लेकर के ऊपर तक गई है, ये मेरे पास होती है थ्रेशोल्ड एनर्जी, मतलब इसका नाम क्या होता है, थ्रेशोल्ड एनर्जी। तो देखो भाई अगर किसी मॉलिक्यूल के पास या तो ऐसे बोल दें कि एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन के बराबर एनर्जी आ जाए तो हो जाएगी, या बोल दें थ्रेशोल्ड एनर्जी आ जाए तो भी हो जाएगी, मतलब थ्रेशोल्ड एनर्जी होनी चाहिए प्लस जो मॉलिक्यूल टकरा रहे हैं। जैसे मान लो ए टू की रिएक्शन बी टू से हो रही है और टू ए बी बन रहा है। तो देखो भाई इनके टकराने के तरीके ऐसे हो सकते हैं, ये ए टू लिखा मैंने और ये मैंने बी टू लिखा। आप देखिए एक तो कोलिजन ऐसे हो सकता है, ठीक है, एक कोलिजन मैं यहाँ दिखा रहा हूँ ए टू और ऐसे लिखा मैंने और ये लिखा मैंने बी टू। अब हो सकता है भाई ऐसे टकराए, क्यों भाई, अगर ऐसे टकराएंगे तो इस ए का कोलिजन तो बी से हो गया, इनके बीच तो बॉन्ड बन जाएगा मगर इनका बॉन्ड भाई नहीं बन पाएगा, ठीक है ना। अगर आप मॉलिक्यूल इस तरह से टकराएंगे तो देखो ऊपर भी ए बी बन जाएगा और नीचे भी क्या बन जाएगा, ए बी। तो ये मेरे पास है करेक्ट यानी प्रॉपर ओरिएंटेशन, और ये मेरे पास है इनकरेक्ट मतलब इम्प्रॉपर ओरिएंटेशन। यानी कुल मिला के अगर आपको इफेक्टिव कोलिजन चाहिए ना मेरे भैया, तो दो कंडीशनें मेरे पास हैं। हो सकता है अपने वर्ड को थोड़ा चेंज कर दे वो कि भाई एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन चाहिए या थ्रेशोल्ड एनर्जी चाहिए, मतलब इस टोटल को भी आप मान सकते हैं, ठीक है। ठीक, उसके बाद ओरिएंटेशन टकराने का प्रॉपर होना चाहिए, करेक्ट होना चाहिए, तभी हो पाएगा। अब देखो भाई पहला ऑप्शन पढ़ते हैं, लिखा है प्रॉपर ओरिएंटेशन, ये तो सही हो सकता है, मगर आगे और भी ऑप्शन है क्योंकि और भी ऑप्शन हो सकते हैं हमारे पास। लिखा है a certain minimum amount of activation, ये भी बात सही है, मगर देखो यहाँ लिखा है थ्रेशोल्ड एनर्जी, भाई ये भी बात सही है, मतलब ये सब सही लग रहे हैं, मगर हम लोग इसमें से परफेक्ट सही वाला देखिए जरा फोर्थ नंबर पढ़ लीजिए। लिखा है threshold energy and proper, मैं देखो भैया डी ऑप्शन ऐसा है जिसमें दोनों बात कही गई है, मतलब थ्रेशोल्ड एनर्जी भी होनी चाहिए प्लस प्रॉपर ओरिएंटेशन, मतलब ए सही है आधा सही है, बी भी सही है आधा पौन सही है, सी भी सही है आधा पौन, मगर जो डी वाला है ना उसमें उसने दोनों बातें लिखी हैं, तो सीधी सी बात है ये डी ए मेरा गलत है, बी गलत है, सी भी गलत है, जो मेरे पास सही है मेरे पास डी ऑप्शन। आप इसको आप पॉज करके नोट कर लीजिएगा क्योंकि मैंने एक क्वेश्चन नीचे और लिख रखा है, इसको भी मेरे को एक्सप्लेन करना है, क्या छांटना है। ये तो भाई बड़ा सरल सा क्वेश्चन है, बस थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट करता है बच्चों में, है काफ़ी सरल। क्या लिखा है देखिए, लिखा है आइडेंटिफाई सेकेंडरी एमीन। भाई मैं एमीन के लिए बता दूं, एमीन के लिए एल्किल नहीं देखना है कि सी पे कितने मेथिल लगे, एमीन के लिए देखना है जिसमें जिसमें एन एच टू आ जाएगा, जिसमें जिसमें एन एच टू वो प्राइमरी एमीन हो जाएगा, जिसमें जिसमें एन एच आ जाएगा वो मेरे पास सेकेंडरी एमीन होगा, जिसमें जिसमें एन आएगा वो मेरे पास क्या होगा, टर्सरी एमीन, ठीक है। अगर एन पे चारों बार लग गया तो वो क्वाटरनरी सॉल्ट होता है, ठीक है। आपको एमीन के लिए बता दें प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी कैसे छांटना है, केवल एन एच टू होगा। आपको जहां एन एच टू दिखे वो प्राइमरी एमीन, जहां एन एच दिखे सेकेंडरी। तो देखो भाई पहले वाले में तो हमको छांटना सेकेंडरी है, ध्यान रखिएगा। तो भाई ये तो प्राइमरी, ये तो प्राइमरी, तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया। इसमें देखिए आपको एन एच मिल गया, क्या मिल गया, एन एच। ये भी देख रहिएगा कि एमीन ही हो, यानी कि एमाइड का डेरिवेटिव दे दे, एन एच के बगल में इधर भी आर लगा है, उधर आइसोप्रोपिल, तो ये भी आर, ये मेरा आंसर सही दिख रहा है, ठीक है। और चेक कर लेते हैं, मेरा ऑप्शन रफ हो गया, कोई दिक्कत नहीं। तो ये एन एच टू मेरे पास ये भी प्राइमरी है, तो जो ऑप्शन बी है वो मेरे पास परफेक्ट आंसर है। बना लीजिए फटाफट जल्दी से।
अब देखो कितना अच्छा क्वेश्चन, ये जीरो ऑर्डर के रिएक्शन ने ग्राफ दे दिया है। जीरो ऑर्डर रिएक्शन का उसने एक ग्राफ दे रखा है भाई, और ये ग्राफ है कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट और टाइम के बीच। अब इस ग्राफ में हमसे पूछ क्या रहा भैया स्लोप बता दीजिए, इस ग्राफ में पूछ क्या रहा है भाई स्लोप बता दो, इंटरसेप्ट बता दो। तो इस क्वेश्चन को मैं पूरा सॉल्व करके दिखा रहा हूँ कैसे यहाँ पर स्लोप देखेंगे और इंटरसेप्ट। ध्यान रखिएगा हमें जो वर्किंग करनी for the zero order reaction, ये कौन सी रिएक्शन होती हैं जिसका जो रेट होता है वो रिएक्टेंट के अमाउंट पर डिपेंड नहीं करता। तो मैं रिएक्टेंट देता हूँ, आर से मेरे पास पी बन रहा है, तो रेट ऑफ रिएक्शन मतलब माइनस का D R upon D T is equal to K R की पावर जीरो। आर की पावर जीरो का मतलब समझ में आ रहा है कि जीरो ऑर्डर का हो गया, तो माइनस का जो D R upon D T, जो कि मैं रिएक्टेंट के रिस्पेक्ट में लिख रहा हूँ, तो साइन लग रहा है मेरे पास माइनस, ठीक। ये मेरे पास रेट लाइक इक्वेशन हो गई फॉर द जीरो ऑर्डर, ठीक। तो मैं करूंगा यहाँ माइनस का D R upon D T is equal to K, ये वैल्यू वन हो जाएगी, तो माइनस का D R is equal to क्या हो जाएगा के डी टी। मैं इस पूरे को इंटीग्रेट कर दूंगा, तो माइनस का one D R is equal to K बाहर आ गया, इंटीग्रेशन वन डी टी। इसके बाद ये माइनस का आर बचेगा is equal to K T plus एक कांस्टेंट लगेगा सी, ठीक है। अब मेरे को सी की वैल्यू निकालनी है, तो सी कैसे निकलेगा, फ्रॉम सी कहाँ से आएगा, फ्रॉम इनिशियल कंडीशन, ठीक है। इनिशियल में जरा बताइए क्या था, अगर मैं टाइम जीरो लगाता हूँ, ठीक है, टाइम क्या लगाता हूँ जीरो, तो जो रिएक्टेंट का अमाउंट होगा आर, भैया बताना वो are not के इक्वल होगा। Are not का मतलब क्या है, are not का मतलब है इनिशियल कंसंट्रेशन। जब समय जीरो था तो जो रिएक्टेंट है वो are not के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि अभी रिएक्शन चालू नहीं हुई तो are not होगा। तो भाई जरा इनको लगा दीजिए, तो minus R naught is equal to K into zero हो गया, प्लस का सी आ गया, तो सी की वैल्यू आ गई माइनस की are not. ये मैंने सी का मान निकाल लिया। अब मैं सी की वैल्यू को यहाँ लगा दूंगा, इस वाली इक्वेशन में लगाऊंगा तो देखो भाई क्या बन के आएगा, इधर सॉल्व कर देता हूँ, तो माइनस का R is equal to K T minus का are not. अब आप ग्राफ देखिए, जो ग्राफ है वो टाइम को रखा गया है कहाँ पर, एक्स में, तो y बराबर m x plus c type का आपको ग्राफ ड्रा करना है। तो y वाला मतलब रिएक्टेंट का जो कंसंट्रेशन है वो मैंने सही रखा हुआ है, देखिए इधर ही रिएक्टेंट रखा तो ये y होता है, उधर x वाला ठीक है, टाइम इधर लिखा हुआ है। भाई देखिए यहाँ पर वेरिएबल कौन कौन सी क्वांटिटी है, वेरिएबल मेरे पास है r और t, are not शुरुआत की वैल्यू फिक्स होगी जो ली होगी, आपके पास के कांस्टेंट है तो वेरिएबल टी है, तो टी को रखना है मेरे को वाई में रखना है, ठीक, सॉरी टी को रखना है मेरे को एक्स में, और कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट रखना है कहाँ पर, वाई में। तो ये मैं जरा माइनस उधर ले जाता हूँ, तो R is equal to minus K T plus का are not, ये बात समझ आ रही है। अब मैं इसको कंपेयर कराऊंगा y is equal to M x plus C, तो भाई देखिए ये जो m होता है ये स्लोप होता है, तो m is equal to minus K तो स्लोप हो गया, ये मेरे पास हो गया स्लोप हो गया, और ये जो c होता है ये इंटरसेप्ट, तो इंटरसेप्ट मेरे पास क्या हो गया are not. तो भैया ऑप्शन देख लो भैया, पहले भी स्लोप दे रखा है प्लस के, नहीं भाई स्लोप मेरे पास क्या है माइनस के, सेकंड ऑप्शन में हाँ भाई स्लोप माइनस के दिखा है, और इंटरसेप्ट are not मेरे पास जो ऑप्शन बी है मेरे पास सही है, बना लीजिए फटाक से।
हाँ तो भैया बात कर लेते हैं हम लोग सेक्शन बी में आए हुए क्वेश्चनों की। तो मैं बता दूं सेक्शन बी में मैं केवल उन क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाला हूं जिसमें कोई न्यूमेरिकल पार्ट है या मेरे पास क्वेश्चन समझने वाला है। अगर मेरे पास कोई डायरेक्ट थ्योरेटिकल क्वेश्चन आया है, जैसे सेक्शन बी में क्वेश्चन पूछा गया है molecularity of the reaction for an complex reactions, तो भाई ये जो है ये थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं, इनको मैं यहाँ कैसे एक्सप्लेन करूँ। तो जो मेरे न्यूमेरिकल टाइप्स वाले हैं या मेरे पास समझने वाले ऑर्गेनिक chemistry के या किसी के भी समझने वाला है तो वो मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगा। अब देखो भाई एक मेरे पास ये सेक्शन बी में एक क्वेश्चन ये पूछा गया है, न्यूमेरिकल टाइप है, सोल्यूशन का है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी का है। क्या न्यूमेरिकल है? कह रहा है calculate molar mass of a compound. भाई मेरे को किसी कंपाउंड का मोलर मास कैलकुलेट करना है when 6.3 gram of it, मतलब उस कंपाउंड का 6.3 ग्राम डिसॉल्व्ड इन 27 ग्राम ऑफ क्लोरोफॉर्म, मतलब वो जो कंपाउंड जिसका मोलर मास निकालना है वो इतने ग्राम डिसॉल्व हो रहा है, मतलब ये तो वेट ऑफ सॉल्यूट हो गया बेटा, है ना। और इतने ग्राम क्लोरोफॉर्म में, मतलब क्लोरोफॉर्म मेरे पास सॉल्वेंट की तरह काम करेगा। तो आप लोगों ने पढ़ा होगा formula small m is equal to, जो कि यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट की बात कर रहा है, बॉइलिंग पॉइंट की, small m is equal to thousand into K B small W delta D B और कैपिटल डब्ल्यू। ये फॉर्मूला मेरे पास मॉलिक्यूलर वेट या मोलर मास को कैलकुलेट करने के लिए होता है, ठीक है। अब इस फॉर्मूले में क्या क्या चाहिए, थाउजेंड तो चाहिए नहीं आपको, के बी आपका गिवन हुआ है, ठीक है, क्लोरोफॉर्म फॉर the के बी, ठीक है। स्मॉल डब्ल्यू क्या होता है, वेट ऑफ सॉल्यूट होता है, वो आप लगा देंगे। तो देखो यहाँ पर मोलर मास निकालना तो M is equal to thousand, numerical मैंने पूरा नहीं पढ़ा, कह रहा है मेरे पास जो क्लोरोफॉर्म था उसके सोल्यूशन का जो आया है वो बॉइलिंग पॉइंट किया है, ये सोल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट किसका है, सोल्यूशन का है, और प्योर क्लोरोफॉर्म का ये है। तो आपको अच्छी तरह पता होगा कि जब किसी सॉल्यूट को हम किसी सॉल्वेंट में डिसॉल्व करते हैं तो जो सोल्यूशन बनता है उसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो क्या होता है, इंक्रीज कर जाता है, ठीक है। इसको हम बोलते हैं बेटा एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है ना। तो पहले मेरे पास क्या था, 68 पॉइंट है, ये जो सोल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट है 68 है सोल्यूशन का, यानी कि मेरे पास ये जो है वो टी ऑफ एस है, ये मेरे पास क्या है टी ऑफ एस, और प्योर क्लोरोफॉर्म का ये है, मतलब ये मेरे पास क्या है टी ऑफ नॉट है, ठीक है। और डेल्टा डी भी आपको पता रखा गया होगा T S minus T naught, क्या होता है T S minus T naught, ज़्यादा से कम वाला घटा दिए। तो देखो भैया मैं 68.04 में से क्या घटा देता हूँ 61.04, तो भैया ये लगभग कितना 7 डिग्री सेल्सियस के आसपास ये आ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद 1000 यहाँ हो गया, के बी लगा दिया मैंने 3.63, स्मॉल डब्ल्यू, स्मॉल डब्ल्यू बेटा क्या होता है वेट ऑफ द सल्यूट, तो कितना सल्यूट आप डिसॉल्व कर रहे हैं 6.3 ग्राम, ये 6.3 हो गया, अपॉन में क्या हो गया डेल्टा डी बी, कितने का डिफरेंस आया बेटा 7 का, ये 7 लगा दिया मैंने भाई, देखो इस अड़सठ में एक घटाओ इकसठ तो चार चार तो कैंसिल हो तो 7 बचेगा। और कैपिटल डब्ल्यू क्या है वेट ऑफ सॉल्वेंट, वो मेरे पास 27, आप इसको सॉल्व कर लीजिए। अब इसको सॉल्व करके जो भी आंसर आएगा वही सही कैलकुलेशन में है, मतलब कुल मिला के मैंने वैल्यूज पुटअप कर दी हैं, बाकी सॉल्व आपको करिए। अब ये वैल्यू तो कोई चेंज नहीं होने वाली, ठीक है ना। तो कुल मिला के इसको आप सॉल्व करके आपने जो भी कंपाउंड सॉल्व करा उसका मोलर मास निकाल लेंगे। बनाइए फटाफट इसको लीजिए।
अब देखिए क्वेश्चन ये पूछा गया, कितने सरल सरल से क्वेश्चंस आए हैं, बड़े स्मूथली आपने जहां भी कोचिंग करी होगी आपको बड़े आराम से बड़े प्यार से इतना तो सबने भैया बताया होगा, ठीक है। अब एक क्वेश्चन लिखा है कि भाई मेरे पास ये दो कंपाउंड दे रखे हैं, बताना भैया इन दोनों में से कौन सा S N two reaction fast देता है, मतलब कौन सा क्या देता है S N two reaction fast. देखो भैया आपको अच्छी तरह पता है, अगर मेरे पास एल्काइल हैलाइड दिया है तो जिसमें डिग्री जितनी कम होगी, जिस कार्बन पर हेलोजन लगा है उसकी डिग्री जितनी कम होगी वो उतना ही फास्ट वो क्या देगा S N two. General rule तो पहले ये है, उसके बाद अगर डिग्री सिमिलर है तो फिर देखते हैं बाद में। फिलहाल आप देखो यहाँ पर, यहाँ पर अगर इस कार्बन की बात करें यहाँ हेलोजन, तो ये बेटा टू डिग्री का, ये किस डिग्री का, टू डिग्री का, और यहाँ पे इसकी बात करो तो ये क्या थर्ड डिग्री का, मतलब कुल मिला के इसका जो एस एन टू होगा, इसका जो एस एन टू होगा वो इससे क्या होगा बेटा फास्ट होगा, मतलब इसका एस एन टू का रेट ज़्यादा होगा। अगर हम बात करेंगे एस एन वन वाले की तो इसका एस एन वन फास्ट होगा इसके कंपेयर में, ठीक। उसके बाद इसी नीचे क्वेश्चन दिया है arrange into increasing order of boiling point. मेरे पास ये तीन कंपाउंड, तीन एल्किल हैलाइड दे रखे हैं और इनको मैनेज करना है बेटा मेरे को into increasing order of boiling point. देखो भाई सारे के सारे आपके बी आर लगे हैं, उससे कोई इशू नहीं है, सब में चार कार्बन है। आप देखिए यहाँ पर भी चार कार्बन है, यहाँ पर भी आपके चार कार्बन है, यहाँ पर भी आपके चार कार्बन। आपको अच्छी तरह पता होगा कि अगर आपका स्ट्रक्चर मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है मगर जिसमें ब्रांचिंग बढ़ती जा रही, क्या बढ़ती जा रही, ब्रांच। देखो यहाँ पे ज़्यादा ब्रांचिंग है, यहाँ पे थोड़ी कम ब्रांचिंग है, यहाँ पे ब्रांचिंग बिल्कुल नहीं है, नॉर्मल है। तो ब्रांचिंग बढ़ने से सरफेस एरिया क्या होता है, कम हो जाता है, ठीक है। अगर ब्रांचिंग बढ़ेगी ना बेटा तो सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और बेटा अगर सरफेस एरिया कम हो गया तो उनके मॉलिक्यूल्स के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी कम हो जाएगा। अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो गया तो कहीं ना कहीं बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट अगर मैं इसको ए मान लूँ, अगर मैं इसको बी मान लूँ, इसको मैं सी मान लूँ, सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट सी का होगा, सी के बाद बेटा बी का होगा, बी के बाद मेरा ए का, तो ये इसका आंसर आएगा। तो जो समझाने वाले क्वेश्चंस हैं मैं उनको यहाँ डिस्कस करूँगा, जो डायरेक्ट थ्योरी वाले क्वेश्चंस हैं वो मैं यहाँ डिस्कस नहीं करूँगा। बनाइए फटाक से इसको। अब देखिए सेक्शन बी में ये कन्वर्जन पूछा गया, मैं ये कन्वर्जन बता रहा हूँ। क्या कन्वर्जन है, मेरे को टॉलुइन को कन्वर्ट करना है बेंजोइक एसिड में। भाई ये बड़ा आसान कन्वर्जन है। टॉलुइन का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, बेंजीन के ऊपर अगर मैं सी एस थ्री लगा दूँ तो ये बेटा क्या होता है, टॉलुइन होता है, ठीक है। आपको अच्छी तरह पता होना चाहिए, अगर मेरे पास बेंजीन के ऊपर कोई अल्फा कार्बन है, ठीक है, अगर बेंजीन के ऊपर कोई अल्फा कार्बन है, अगर उस पर एक भी हाइड्रोजन लगा है, ठीक है, अगर उस पर एक भी एच लगा है तो उसको आप सिंपल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के एम एन ओ फोर से आप ऑक्सीडाइज करेंगे ना, तो ये जो पूरा पूरा ग्रुप है ये डायरेक्ट कन्वर्ट हो जाता है सी ओ एच में और आपको डायरेक्ट मिल जाएगा आपका बेंजोइक एसिड। क्या मिल जाएगा, बेंजोइक एसिड। अगर यहाँ बोल रहा होता वो बेंजल्डिहाइड, तो मैं यहाँ पर इटार्ड रिएक्शन के थ्रू इसको करा लेता। अब देखो अगला जो लिखा है, लिखा है ethanol तो बनाना है थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनल, ठीक है, क्या लिखा है, एथेनॉल, तो थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनल। अब जरा इस मॉलिक्यूल को आप ध्यान से देखें तो आप पहले तो घबरा गए होंगे ये कौन सा कन्वर्जन आ गया। तो आपने एक पढ़ी थी बेटा एल्डोल कंडेंसेशन, क्या पढ़ा था बेटा, एल्डोल, तो ये एल्डोल ही लिखा हुआ है, ठीक है, क्योंकि एल्डोल में ए एल डी बेटा क्या होता है, एल्डिहाइड, ओ एच क्या होता है, अल्कोहल। तो आप देखो ये एल बता रहा है, मतलब एल्डिहाइड है, हाइड्रोक्सी मतलब अल्कोहल, ये पक्का एल्डोल है। तो एथेनॉल से हमें स्टार्ट करना है, मगर एल्डोल लगती किस पर है बेटा, एल्डिहाइड कीटोन पे लगती है, अल्कोहल पे तो लगती नहीं है। तो पहले मैं एथेनॉल लिखूंगा, C S three C H two O H, और इसको बेटा मैं ऑक्सीडाइज करूंगा। मगर चूंकि दिक्कत है, अगर मैं एथेनॉल को मैं डायरेक्ट ऑक्सीडाइज करूंगा तो मेरा बन जाएगा एसिटिक एसिड, तो मैं इसको देता हूँ पीसीसी दूंगा। पीसीसी का फंक्शन आपको सिखाया गया होगा कि ये क्या करेगा, एल्कोहल को केवल कहाँ रोक देगा, एल्डिहाइड में, और मेरे को एल्डिहाइड ही चाहिए। तो दो कार्बन का मेरे पास एल्कोहल है, दो कार्बन का मेरे पास एल्कोहल है, तो दो कार्बन का एल्डिहाइड मेरे पास बन जाएगा एसिडल्डिहाइड। ये पहला स्टेप तो ये हो गया, ठीक है। अब मेरे पास एसिडल्डिहाइड है, एल्डोल कौन देता है बेटा, बेटा बताओ भाई, एल्डोल कौन देता है, एल्डोल वो देता है जिसके पास अल्फा एच होता है, ठीक है, ऐसे एल्डिहाइड कीटोन जिनके पास अल्फा एच। तो इसके बाद बेटा ये अल्फा एच है तीन तीन, तो देखो ये मेरे पास C S three C double bond O single bond H, दूसरे मॉलिक्यूल को ऐसे लिखा H C H two single bond C H O, अपने आप नहीं होगा बेटा, डाइल्यूट एन एच देना पड़ेगा। बेटा क्या देना पड़ेगा, डाइल्यूट एन एच। हीट मत करिए क्योंकि उसने वाटर नहीं निकाला, ठीक है। तो ये एस सीधे यहाँ ऐड हो जाएगा, ये यहाँ ऐड हो जाएगा, फाइनली क्या बन जाएगा मेरे पास सी एस थ्री, इस वाले सी पर हो जाएगा ओ एच, ये मेरे पास H single bond C H two single bond C H O. आप इसका जरा आई बेसिस नाम निकाल लीजिए, वन टू थ्री फोर, तो देखिए थ्री पे हाइड्रोक्सी है और ब्यूटेनल, कुल मिला के यही कंपाउंड बन गया। तो दो स्टेप पे बनेगा। पहले जिन लोगों ने इसे डायरेक्ट ऑक्सीडाइज करा होगा उनका गलत मान लिया जाएगा, क्योंकि सीधी बात अगर आप डायरेक्ट ऑक्सीडाइज करेंगे तो वो बन जाएगा एसिड, पीसी से करेंगे तो पहले बनेगा एल्डिहाइड, और मेरे को एल्डिहाइड ही पे रोकना है तभी मेरा एल्डोल लग पाएगा। बनाते यही फटाफट इसको। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा आ गया मेरे पास, कह रहा है ग्लूकोज की रिएक्शन भाई मेरे को एच आई से करानी, ठीक है। तो मैं बता दूं एच आई एक रिड्यूसिंग एजेंट है, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। तो जब मैं ग्लूकोज लिखता हूं यहाँ पर C H O single bond C H O H का whole four single bond C H two H, जब मैं इसको एच आई देता हूँ, एच आई के साथ हीट करता हूँ तो इसके सारे ग्रुप जो होंगे रिड्यूस हो जाएंगे, प्लस इतना भयंकर रिडक्शन होता है कि सब जगह से ओ भी हट जाएगा। मतलब जैसे पहले ये बनेगा एल्कोहल, एल्कोहल बनेगा, फिर एल्कोहल का मतलब हो गया C H two O H, ठीक है, उसमें से भी आप ओ बाहर कर लीजिए, इतना स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग ओ जब निकालेगा तो कुल मिला के इसका रिडक्शन होगा, या ये कह दे ये जब एच दे रहा होगा तो रिड्यूस कर रहा होगा, ये रिड्यूसिंग एजेंट है, तो ऊपर बनेगा सी एच थ्री, बीच से सारे वो गायब हो जाएंगे तो बन जाएगा C H two single bond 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 C H three. बताया गया होगा नॉर्मल हेक्सेन बन जाता है, क्या बन जाता है, नॉर्मल हेक्सेन बन जाता है।
और इस रिएक्शन से हम प्रूफ क्या करते हैं कि हमारे पास जो ग्लूकोज होता है उसमें छः कार्बन की स्ट्रेट चेन होती है। ग्लूकोज में छः कार्बन की क्या होती है बेटा? Straight chain. अब देखो ये बगल में क्वेश्चन लिखा है कि डीएनए में जो डबल हेलिक्स बनता है वो वो होल्ड्स, मतलब वो कौन से बॉन्ड्स हैं जो दोनों हेलिक्स को होल्ड्स करके रखते हैं। तो भैया देखो ये सिंगल हेलिक्स और ये इसका डबल हेलिक्स, ठीक, ऐसे बताया गया होगा आपको, ठीक है। तो इनके बीच कुछ ऐसे डॉटेड लाइनें बनी होती हैं जो इनको होल्ड्स करके रखती हैं। बेटा वो डॉटेड लाइन कौन सी होती हैं? हाइड्रोजन बॉन्ड की होती है। किसकी होती है बेटा? हाइड्रोजन बॉन्ड की होती है, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्ड की होती है। ये बेटा किसके बीच बनता है? बेस के बीच बनता है। किसके बीच बनता है? बेस के बीच। जो बताया गया होगा ए बराबर टी और जी ट्रिपल बॉन्ड सी, मतलब एडेनिन की बॉन्डिंग, एडेनिन की बॉन्डिंग थायमीन से होती है और गुआनिन की बॉन्डिंग किससे होती है? साइटोसिन से, एच बॉन्ड द्वारा आपस में होल्ड करते हैं, ठीक है। तो उसने पूछा था which type of bond, तो भैया हमारे पास बॉन्ड्स तो कई सारे होते हैं, मगर इनके भी जो डबल हेलिक्स में जो बॉन्ड वो कौन से, तो एच बॉन्ड होता है। बना लीजिए फटाफट इसको लीजिए। अब देखो ये क्वेश्चन अच्छा पूछा गया, सेक्शन सी में हम लोग आ गए हैं। सेक्शन सी में क्वेश्चन पूछा गया कॉम्प्लेक्स दे रखा है और कह रहा भाई इसके ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स बता दीजिए। क्या बताना है इसके ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स? देखो भाई एक तो यहाँ पर मेरे पास दो लगे हैं ई एन। ई एन क्या होता है बेटा? एथिलीन डाई एमीन। क्या होता है बेटा E N? Ethylene diamine, bidentate ligand होता है, चिलेटिंग लिगेंड होता है, और दो लगे मेरे पास सी एल, ठीक है। तो देखो चार बॉन्ड तो बेटा इससे बनेंगे, क्योंकि एक एन बनाता है दो बॉन्ड, तो दो कितने बनाएंगे? चार, और चार दो छः, मतलब ये कॉम्प्लेक्स कैसा है बेटा? ऑक्टाहेड्रल है, ठीक है। तो कैसे बनेगा? कोबाल्ट लिख लिया मैंने, छह बॉन्ड ऐसे बना लिए, एक ई एन को मैंने ऐसे लगाया और ऐसे, देखो दोनों ई एन सेम साइड रखे, ठीक है, दोनों ई एन सेम साइड और दोनों सी एल को सेम साइड रख लिया। तो आप बताइए अगर आप इन दोनों सी एल के बीच का बॉन्ड एंगल देखें, अगर आप इन दोनों सी एल के बीच का बॉन्ड एंगल देखें तो बेटा ये बॉन्ड एंगल कितने डिग्री का है? 90 डिग्री का है। और दो सेम के बीच अगर एंगल 90 डिग्री का तो ये कौन सा फॉर्म होता है? सिस फॉर्म होता है। और ज्योमेट्रिकल में दो ही फॉर्म तो होते हैं, उसमें साफ साफ लिखा हुआ है ज्योमेट्रिकल ड्रा करना है, ठीक है। दूसरा कौन सा मैं बनाऊंगा? कोबाल्ट, और एक बार क्या करूंगा, एक सी एल ऊपर ले जाऊंगा, एक सी एल। बताइए दोनों सी एल के बीच का एंगल कितना हो गया? 180 हो गया। एक ई एन यहाँ हो गया, दोनों ई एन के बीच का भी एंगल 180 चला गया, ठीक है। तो ये जो मैंने फॉर्म सामने बना रखा है बेटा, ये मेरे पास कौन सा फॉर्म है जिसमें दोनों सी एल के बीच का एंगल 180 हो गया है ना, तो ये मेरे पास कौन सा फॉर्म है बेटा? ट्रांसफॉर्म है। बनाते जाइए फटाफट जल्दी से इसको। अब देखिए क्वेश्चन ये कितना अच्छा पूछा गया कॉम्प्लेक्स का। मेरे को एक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ड्रा करना है डी फोर आयन का, जिसके लिए बता रखा है कि डेल्टा ओ की वैल्यू बेटा पेयरिंग एनर्जी से बेटा ज़्यादा है, ठीक है ना। तो भाई ये उसने चूंकि ओ लिख दिया है तो ऑलरेडी पता लग गया मेरे पास जो कॉम्प्लेक्स है वो ऑक्टाहेड्रल है, उसमें स्प्लिटिंग कैसी होती है बेटा? तीन नीचे जाते हैं, दो ऊपर जाते हैं। इनका नाम बेटा टी टू जी होता है, इनका नाम बेटा क्या होता है? ए जी होता है। अब बताइए उसने कहा डेल्टा ओ बहुत ज़्यादा, मतलब ये वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है और पेयर कराने की एनर्जी कम है। तो सीधी बात ये गैप ज़्यादा हो गया, जब गैप ज़्यादा होगा तो चार भरने तो पहला यहाँ भरेगा, तीन तक तो कोई टेंशन नहीं, तीन तक तो ऐसे भर जाते हैं। चौथा चूंकि गैप ज़्यादा है ना काफ़ी, तो चौथा भी बेटा नीचे भर जाएगा, चौथा भी क्या भर जाएगा बेटा नीचे। तो अब देखिए टी टू जी में कितने भर गए आपके, टी टू जी में चार भर गए, मतलब टी टू जी फोर हो गया, टी टू जी फोर, और बेटा ई जी में तो एक नहीं है, तो ये क्या हो गया ई जी टू, तो इसका आंसर तो ये हो जाएगा, ठीक है। क्या आंसर उसने पूछा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ड्रा करना है, तो आपको इसी तरह ड्रा करना पड़ेगा टी टू जी और ई जी, चूंकि कॉम्प्लेक्स की बात चल रही है, ठीक है ना। तो भाई देखो चूंकि गैप ज़्यादा है तो सब के सब चारों नीचे भर जाएंगे, तो इसमें चार उसमें जीरो। अब देखो एक नीचे पूछा, पूछा, पूछा गया है कि इन दोनों पेयर में डिस्टेंस किस करेंगे। भाई फिनॉल और बेंजोइक एसिड ज़मीन आसमान का डिफरेंस है यार। अगर मैं फिनॉल की रिएक्शन कराता हूँ ब्रोमीन वाटर से करा देता हूँ, अगर मैं इसमें कराता हूँ ब्रोमीन वाटर, ठीक है, तो एक येलो पीपीटी आ जाएगा, येलो क्या आ जाएगा पीपीटी, फिनॉल देगा भी ये नहीं देगा। बेंजोइक एसिड में क्या कहानी है भाई, अगर मैं इसमें डालता हूँ सोडियम बाई कार्बोनेट डालता हूँ, क्या डालता हूँ ये, तो बेटा कौन सी गैस निकलना चालू होगी, सी ओ टू गैस, जो फिनॉल में नहीं हो पाएगा। फिनॉल जो है आप इसमें F E C L three भी डाल सकते हैं, क्या डाल सकते हैं F E C L three, तो ये वायलेट कलर देगा जो फिलहाल बेंजोइक एसिड नहीं देगा, तो यहाँ पर ये इनका ऐसे हो जाएगा। अच्छा प्रोपेनल और प्रोपेनॉल, तो प्रोपेनल क्या होता है बेटा C S three C H two C double bond O H, ये मेरे पास प्रोपेनल है। प्रोपेनॉन क्या होता है C S three C double bond O C S three. तो देखो अगर मैं इन दोनों को ध्यान से देखूं तो आपने एक रिएक्शन पढ़ी थी बेटा, हेलो फॉर्म रिएक्शन पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी बेटा हेलो फॉर्म रिएक्शन। तो जिन कंपाउंडों में बेटा मेथिल कीटोन होता है, क्या होता है मेथिल कीटोन, देखो इसमें है ये मेथिल के बगल में कीटोन, मगर यहाँ तो एथिल है, यहाँ तो एथिल है, सीओ के बगल में यहाँ तो एथिल है, तो ये हेलो फॉर्म रिएक्शन देगा, ये हेलो फॉर्म रिएक्शन देगा, मगर ये नहीं दे पाएगा। अच्छा ये हेलो फॉर्म रिएक्शन देगा मतलब इसमें जब मैं डालूंगा आयोडीन प्लस बेस डालूंगा तो येलो कलर का आयोडोफॉर्म बनेगा, जो इसमें नहीं बनेगा। मतलब अगर इसमें रिएक्शन, अगर मैंने इसमें डाल दिया आयोडीन डाल दिया प्लस डाल दिया एन ए एच, तो येलो कलर का क्या बना देगा आयोडोफॉर्म बना देगा, ठीक है, मगर ये बेटा नहीं बना पाएगा। तो कुल मिला के ये ऐसे पेयर डिस्टेंस बनाते हैं ये फटाक से इसको जैसे। अब देखिए क्वेश्चन ये कितना अच्छा पूछा गया, मेरे को ये दो एसिड दे रखे हैं और बताना है इन दोनों में से कौन सा ज़्यादा स्ट्रांग। अब ये बताइए, आपने जब एसिड पढ़ा था तो आपको बताया गया होगा कि अगर मेरे पास कोई माइनस आई ग्रुप लगता है, ठीक है, अगर किसी एसिड में, कार्बोक्सिलिक एसिड में अगर माइनस आई ग्रुप लगता है तो वो हमेशा एसिड की जो एसिडिक स्ट्रेंथ है उसको क्या करता है, हमेशा बढ़ा देता है, ठीक है। वो जितना करीब लगेगा minus I group C O O H के जितना करीब लगेगा ना, उतना ही ज़्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ा देगा। तो बताइए यहाँ पर ये जो सी ओ एच है, ये देखो यहाँ पर सी एच टू है, इस जगह पे सी एच टू एफ लगेगा, एफ के बाद ऐसे सी एच टू होगा फिर सी एच टू, फिर सी एच टू और फाइनली यहाँ पर होगा सी ओ, जिसका मतलब देखिए अल्फा पे नहीं है, बीटा पे, बल्कि गामा पे यहाँ फ्लोरीन लगा। खींचता तो अच्छा है अगर गामा पे लगा। यहाँ बताइए ये तो लग रहा है भाई देखो सी एच थ्री हो गया, सी एच पे मेरे पास यहीं पर एफ लग गया, उसके बाद सी एच टू और ये मेरे पास हो गया सी ओ एच, यहाँ तो बीटा पे लग गया। तो ये वाला जो एसिड है जिसमें बीटा पे एफ लगा है वो ज़्यादा एसिडिक होगा इन कंपेयर टू फर्स्ट, ठीक है। अब ये केमिकल काइनेटिक्स का क्वेश्चन आ गया, क्या कह रहा है, so that the time required for the ninety point ninety nine point nine percent completion, मतलब किसी रिएक्शन के 99.9% कंप्लीट होने के लिए in a, in a first order, first order के लिए है reaction is 10 times of the half life time, मतलब कुल मिला के जितना हाफ लाइफ टाइम में समय लगता है, जितना हाफ लाइफ टाइम में समय लगता है उसका 10 गुना समय लगेगा 99.9 को कंप्लीट करने के लिए। तो मैं निकाल के देख लेता हूँ, देखो भाई हाफ फर्स्ट ऑर्डर के लिए दो फॉर्मूले होते हैं, के is equal to होता है 2.303 अपॉन टी और लॉग 10 बेस पर ए अपॉन ए माइनस एक्स। ये तो मेरे पास जनरलाइज फॉर्मूला है किसी भी समय के लिए, ठीक है। हाफ लाइफ टाइम के लिए क्या होता है, T half is equal to होता है 0.693 अपॉन में के होता है, ठीक है। ये मेरे पास दो फॉर्मूले हैं, मेरे पास ये दो फॉर्मूले हैं। तो देखो भाई, अच्छा अब रिएक्शन को करना है 99 पॉइंट, ये जरा मैं ऊपर वाला क्वेश्चन ये रफ कर देता हूँ, ये मैं ऊपर वाला क्वेश्चन रफ कर देता हूँ, यहीं सॉल्व कर लूँगा, ठीक है। अब बताइए रिएक्शन 99% कंप्लीट हो रही है, अगर बताइए कोई रिएक्शन 99.9 कंप्लीट तो भैया रिमेनिंग कितना बचेगा, 0.1%। तो मैंने इनिशियल, इनिशियल मान लिया ए, रिमेनिंग होता है ए माइनस एक्स, तो वो कितना, अगर इतनी कंप्लीट हो गई तो रिमेनिंग कितना बचा 0.1%, मतलब ए का 0.1 अपॉन हो गया 100, ठीक है। तो ये ए अपॉन थाउजेंड हो गया, तो ये मेरे पास ए माइनस एक्स की वैल्यू निकल के आ गई। अब मैं जरा यहाँ पर <clears throat> के, तो अच्छा बताओ दोनों के के तो सेम होंगे, दोनों के भाई के तो वही चलेगा ना, तो के is equal to होता है 2.303 अपॉन टी अपॉन टी। ये मैं निकालना हूँ 99.9 वाले के लिए समय निकालना हूँ, क्या निकालना हूँ 99.9 वाले के लिए समय, ठीक है। लॉग 10 बेस पर, लॉग 10 बेस पर ए तो ऐसे रहेगा, ये हो जाएगा ए अपॉन ए अपॉन क्या हो जाएगा 1000, ठीक है। तो के ऐसे रख दीजिए, ये हो जाएगा। अच्छा यहाँ पर मैं ये टी आप अगर मैं चाहूँ तो ये के की वैल्यू यहाँ से निकालूँ तो के की वैल्यू क्या आएगी 0.693 अपॉन टी हाफ, तो यहाँ पर इसकी वैल्यू लगा देता हूँ, तो 0.693 अपॉन टी हाफ मैंने यहाँ लगा लिया, 2.303 अपॉन टी 99 पॉइंट। भैया इन्हीं दोनों में रिलेशन निकालना है कि टी हाफ टी हाफ ये जो है ये 10 टाइम्स है इसका, मतलब ये जो है वो 10 टाइम इसका, मतलब जब इसमें 10 का गुणा होगा तब इसके बराबर आएगा, ठीक है। लॉग 10 बेस पर बेटा ये तो ए से कट गया और 10 टू पावर 3 हो जाएगा, ठीक है। 10 टू पावर क्या हो जाएगा 3। भैया लॉग हज़ार, लॉग थाउजेंड क्या होता है, लॉग थाउजेंड हो गया, 10 टू पावर क्या हो गया 3 हो गया। तो अब ये सॉल्व कैसे होगा भाई, देखो भाई 0.693 अपॉन टी हाफ Is equal to, भाई ये दो चीज़ के मल्टीप्लाई से बनता है, ठीक है, point three zero one zero और यहाँ पर ये जो सॉरी ये जो वैल्यू है टू पॉइंट थ्री जे ऐसे रहेगा T ninety nine point nine, ये हो गया three one three log ten, log ten बड़ा कितना होता है वन। तो देखिए यहाँ पर जो वैल्यू बचेगी, अब मैं बता दूं यहाँ पर देखो ये जो वैल्यू है ये दो चीज़ों के मल्टीप्लाई से बनती है, ठीक है, कौन सा दो चीज़, two point three zero three point three zero one zero upon में क्या हो गया T half is equal to two point three zero three into three upon में हो गया T ninety nine point nine. ये इधर लाओ, ये उधर ले जाओ, ये काट दीजिए आप, तो मेरे पास हो जाएगा T of ninety nine point nine is equal to three upon point three zero one zero. इसका हटा करके आप ऊपर थाउजेंड का मल्टीप्लाई कर लीजिए। जब आप इसको सॉल्व करेंगे उधर चला जाएगा टी हाफ, क्या चला जाएगा टी हाफ। जब आप सॉल्व करेंगे ना तो यहाँ लगभग वैल्यू टेन टाइम्स आ रही होगी। कितनी वैल्यू आ रही होगी, टेन टाइम्स। जैसे पॉइंट थ्री है, कहीं डिवाइड में पॉइंट थ्री है तो ये करिए तो ऊपर टेन आ जाएगा। अब जब ये थ्री का पॉइंट में टेन का भाग देंगे तो थ्री टाइम्स जाएगा, तो थ्री पॉइंट समथिंग वैल्यू आएगी। थ्री पॉइंट समथिंग का मल्टीप्लाई जब थ्री से कराएंगे तो लगभग वो टेन टाइम्स के आसपास आएगी। तो ये जो आपका आ गया, ये देखो टी हाफ में लगभग टेन टाइम्स का मल्टीप्लाई होगा, तो मतलब इसका जो समय है वो लगभग टेन टाइम्स उसका होगा। बनाते जाइए फटाफट वीडियो पॉज करके इसको जल्दी से।